नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गेहूं की बुआई के समय कौन से पोटास का उपयोग करना चाहिए। पोटास की अलग अलग श्रेणियाँ आती हैं, बहुत सारी श्रेणियों में पोटास आता है, सभी का अलग अलग उपयोग है। कोई पोटास उच्च श्रेणी का आता है, कोई निम्न श्रेणी का आता है। तो आज की इस वीडियो में आपको इन सभी के बारे में डिटेल से जानकारी मिलने वाली है कि आपको अपनी ज़मीन के अनुसार कौन से पोटास का उपयोग करना चाहिए, जिससे कि आपको आपकी पैदावार में भी भारी बढ़ोतरी हो सके। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आगे भी आपको खेती से जुड़ी तमाम प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, आमतौर पर जो हम उपयोग में लाते हैं पोटास की वो तीन श्रेणियाँ मुख्य हैं। एक आ जाता है हमारा M O P muriate of potash, दूसरी आती है हमारी S O P potassium sulphate और तीसरा आता है एन पी के बारह बत्तीस सोलह। ये इनमें से जो दो खाद आते हैं एन पी के बारह बत्तीस सोलह और M O P. N P K बारह बत्तीस सोलह अगर हम हमारी गेहूं की फसल की बुआई के समय डालते हैं तो इससे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास तीनों की ही पूर्ति हो जाती है। लेकिन अगर हम डी ए पी डालते हैं तो डी ए पी के लिए अठारह छियालीस जिसमें नाइट्रोजन फास्फोरस तो होती है लेकिन पोटास नहीं होता है, लेकिन उसकी पूर्ति के लिए फिर किसान भाई एम ओ पी का यूज़ करते हैं। लेकिन एम ओ पी में किसान भाइयों एक दिक्कत होती है जो आप यहाँ पर समझने की कोशिश करें। देखिए किसान भाइयों, जो पोटेशियम क्लोराइड आता है इसको म्यूरेट ऑफ पोटास और शॉर्ट में एम ओ पी बोला जाता है। इसके अंदर क्लोराइड की मात्रा होती है, पोटेशियम क्लोराइड के रूप में आता है। और हमारा जो एक आता है एस ओ पी पोटेशियम सल्फेट, ये सबसे उच्च श्रेणी का पोटास आता है। इसको आप फसल को किसी भी समय दे सकते हो, ये इन दोनों से महंगा भी आता है। लेकिन अगर हम एम ओ पी की बात करें तो जिन ज़मीनों में क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा होती है, क्लोराइड हमारे पानी में भी होता है, ज़मीन में भी होता है, और अगर हम एम ओ पी डाल रहे हैं तो फिर उसमें भी क्लोराइड ज़मीन के अंदर जा रहा है। तो अगर ज़मीन में क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा है, या आप भूमि जो मिट्टी परीक्षण है उसके द्वारा पता कर सकते हो, तो अगर क्लोराइड की मात्रा हमारी ज़मीन में ज़्यादा होती है तो फिर पैदावार घटने लगती है, क्योंकि क्लोराइड ज़मीन में मौजूद सोडियम के साथ मिलकर सोडियम क्लोराइड बनाता है, जिसको नमक बोला जाता है, जिससे कि ज़मीन में नमक की मात्रा बढ़ने लगती है और पौधा अपनी ग्रोथ भी नहीं कर पाता है, पैदावार भी कम होने लग जाती है। तो हमारी ज़मीन में जो क्लोराइड है और सोडियम है, इन दोनों का ही एक लिमिट है, उसी लिमिट में ये हमारी ज़मीन में होने चाहिए। अगर ये ज़्यादा होते हैं तो फिर पैदावार घटेगी। तो अगर आपकी ज़मीन में क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा है तो आप एमओपी का उपयोग ना करें। और अगर एमओपी का उपयोग कर रहे हो और क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो रही है तो फिर पैदावार कम होगी, तो इसके लिए आप मिट्टी परीक्षण अवश्य करवाएँ। और अगर आपको ऐसा लगता है कि बीज अंकुरित सही से नहीं हो पा रहा है, आप बहुत ज़्यादा बीज डालते हो लेकिन बहुत ही कम उग कर बाहर आता है, तो आप यहाँ पर एक संकेत है कि आपकी ज़मीन में हो सकता है कि क्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि एमओपी को कभी भी बीज के साथ मिलाकर बुआई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये जो क्लोराइड होता है ये बीज के अंकुरण में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इससे बचाव के लिए ऐसा बताया जाता है कि एमओपी को पहले ही जुताई के समय खेत में मिला दिया जाता है ताकि बीज के अंकुरण में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। तो अगर ऐसी समस्याएँ आपके खेतों में आती हैं तो आप एमओपी को ना डालें, इसकी जगह पर आप एसओपी डाल सकते हो या एनपीके बारह बत्तीस सोलह डाल सकते हो। इसके अलावा भी बाद में अगर फसल को ज़रूरत पड़ती है तो पोटाश की बहुत सारी श्रेणियाँ आती हैं, जैसे अठारह अठारह उन्नीस उन्नीस बीस बीस जीरो बावन चौंतीस जीरो जीरो पचास। ये इसीलिए आते हैं क्या ताकि किसान भाई स्प्रे के दौरान अपनी फसल को बाद में भी इन पोषक तत्वों की पूर्ति करवा सकते हैं। तो यहाँ पर ये वीडियो बनाकर आपको ये बताने का मेन मकसद यही था कि अगर आप एमओपी डाल रहे हो और ज़मीन में क्लोराइड ज़्यादा है तो फिर वो एमओपी जो क्लोराइड अगर ज़्यादा होता है तो फिर जो अपना जो पौधा होता है वो दूसरे पोषक तत्वों को भी नहीं ले पाता है, असंतुलन पैदा हो जाता है ज़मीन में। तो इसके बचाव के लिए आप दूसरे पोटास का उपयोग करें ताकि आपको पैदावार में किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना उठाना पड़े। बाकी इससे जुड़े अगर आपके कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।